बूना गोष बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो जो है लेलिया है बड़े का गोष यह देखें यह मेरे पास वैसी फ्रोजन हुआ वा है तो अभी यह खुल जाएगा थोड़े देर में यह एक किलो है इसमें यहाँ पे मैं इतना पानी आइड करूंगी ताके यह जो है इसमें दो खाने का चम्मच भर के मैं आइड करने लगी हूँ गार्लिक जेंजर पेस्ट इसमें चला गया गार्लिक जेंजर पेस्ट इसके साथ ही तीन चाय का चम्मच पिसीवी हल्दी मतलब के धनिया पॉडर यह धनिया पॉडर है जो के रेगुलर खानों में दलता है यह वो है इसके साथ यहाँ पे एक चाय का चम्मच हल्दी पॉडर यह चल ए जोड़ा करने और कुकिंग ओयल तो यहां पे मैं और फॉर्थ कुप कुकिंग ओयल इसमें एड़ कर रही है। इसके साथ यहां पे अभी मैं फिलेम को कर दूँगी और एक वाइलने दूँगी बागी की स्पाइसल जो है मैं फिरेट करूँगी यहां पे परफेक्ट सब वाइल आ चुका है अभी यहां पे दो बड़ी प्यास जिसे मैंने को अच्छी तरीके से गल चुका है इसको गलने में तकरीबन लगे दे 45 मिंड अब यहां पे मैंने दो बड़े टिमाटो जिसे मैंने कट कर लिया है उसको इसमें एड कर देती हूं और यहां पे फिलेम को जवें सुन करके मैं गोश को इसलाइम भूनूँ की टिमाटर के साथ यहां पे देखें टिमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं लेकिन अभी भी थोड़ा गोश जो है वो लिक्विटी है इस स्टेज़ पे मैंने यहां पे कौटर बंच जो है फ्रेश हरा धनिया कट करके रखा वाई साथे यहां पे चार बड़ी हरी मिर्चे अब इस स्टेज़ पे मैं यह दोनों चीज़ें एड़ करके इसको यहां पे इतना भूनूँगी ताके वाईल जो है वो अलग हो जाए और अच्छा सा खुबसर सा गोश में एक कलर आ जाए मज़ेदार सा हल्दी वाला भुनावा गोश तयार हो चुका है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें अगर आपने अब तक हमारे चैनल मसारा किचन और मसारा विलोक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस उसे सब्सक्राइब करें इसके साथ जाज़त दीजिये दौा में आदर कियेगा अला हाफिज